यो, what's up guys, कैसे आप सुभी लोग, welcome back to another game play video, तो guys आज हम लोग दुबार से के लिए चुरा रहे हैं GDF5, तो जैसा कि आप सुभी लोग को याद होगा, कि last episode में मैंने Los Santos के एक बहुत बड़े luxury mention, मेरी मदराजो के घर से 5 luxury cars चुरा ली थी, पर वो सारी गाड़ियां हमने Levin Western के लिए चुराए थी, क्योंकि time आचुका है, अपना real dream पूरा करने का, और वो सपना है, एक movie producer बनना, और आली शान जिंदगी जीना, क्योंकि आर आप लोग को याद होगा, कि Michael की family भी Michael को इसलिए छोड़ कर गई थी, क्योंकि पूरे time अपनी police से, military से, terrorist से, और अलग गैंक से fight चलते रहती थी, जिस वरसे Michael को और साथ ही Michael की family को बहुत ज्यादा खत्रा था, बढ़ा यार, आज से हम लोग ये सब कुछ चोड़ने वाले हैं, मतलिब की गाड़ियां चुराना, बैंक में चूरिया करना, सब कुछ, आज से सारे गलत काम बन, लास्ट नाइम हम आज से अपना main काम है, ये एक movie producer बनना, क्योंकि यार, इसके अंदर बहुत ज़्यादा पैसा भी है, और एक luxury feel भी आएगी यार, बाकी हाँ, Michael ने तो अपनी family को भी call करके बोल दिया, कि अब वो एक movie producer बनने वाला है, और ये बात सुनकर वो काफी ज़्यादा खुश तो ह बट उससे ज़्यादा वो लोग शोक हैं, क्योंकि एक इतना बड़ा gangster criminal, movie producer कैसे बन सकता है, इतना अच्छा काम कैसे कर सकता है, और शायद से वो लोग ये बात सुनने के बाद, घर पे Michael के साथ रहने वापिस आ जाएं, और वैसे हाँ, मैं आप लोग को बता दू कि last time हम वे ने वो गाड़ियां इसलिए चुराइती मदराजो के घर से, क्योंकि यार जो movie का producer है Devin Weston, उसने उस movie में बहुत ज़्यादा पैसा लगाया हुए, तो हो कह रहा है कि तुम मुझे इतना पैसा लाकर दे दो, पढ़ यार अपने पास इस time पर bank में 0 डोलर से हैं, तो मैं जाना है उसकी assistant Molly से मिलने, वो शायद से में film दे देगी, एंड हम लोग एक movie producer बन जाएंगे, वैसे, main काम तो है, सब कुछ, अंकल ने करवाया है, उनसे भी मिलने चलना है, सबसे बहले तो, मेरा husky, okay, मैं काफी देर से, इसी को ढूंड रहा हूँ, उपर नीचे करके, मैं जानी ने बोला, काफी सारी हमें, लंबोगनी चाहिए होगी, फरारी चाहिए, बुगाटी चाहिए, पर अपना नया वाला जो शोरूम है, हम लोग पूरा भर डालेंगे, सिफ और सिफ महंगी कार से, जो पुराना वाला शोरूम है, उसमें भी सारी सस्ती कार, second-end कार और क्या कर रहा है, गाड़नर, यह गाड़ी, एक सेकंड यार, इसको इससे मत साफ कर भाई, और गंदी हो जाएगी, मेरे साफ से तो, वैसे गाइस, हाँ, मैं एक चीज़ मैंने कल नोटिस नी, वेट, यहाँ पर मेरे लिमोसिन थी न, यार, यहाँ पर मुझे सेक्योरिट लगानी पड़े की, दो गाड़ियां घर से गाइब हो गई है, भाई, मैंने लास्ट इम बिल्कुल भी जान नी दिया था, बट जब मेरे को बाद में आदा है, मैंने दिखा है, यहाँ पर से अपनी यार, वो इतनी ज़्यादा महेंगी कार चोरी, मेरे पास यार, अभी न अनलोक करता हूं राम से, जल्दी से लगी गाड़ी में बैठते हैं, अब फटा फट से गाइस, सबसे पहले नहीं मैं जाने वाला हूं, एक फोन खरीदने के लिए, क्योंकि यार, जब से मैंने दूसरा वाला फोन लिया है, भाई, इस फोन में पता नहीं क्या है, एक एक क को तो अभी ना फिलाल मैं अपनी लंबोग नी उरूस लेकर पहुचने वाला हूं सीधा आइफ रूड स्टोर पे, बस मुझे इस वाले कटिसे अपनी गाड़ी को राइट मोड़न है, और क्या ही प्यारी ड्रिफ्ट तुमारी है, भाई मैंने यहाँ पर, वैसे हाँ गैस वो रासाम नाइफ रूड स्टोर, जल्ली से अंदर चलते हैं और एक बड़ी असा फोन खरीद के लाते हैं, और हमेशा की तरह लोस सेंटोस में आज भी पार्किंग की दिकत, बड़ अच्छी बात तो यहाँ पर थोड़ा सा एरिया था, तो फड़ा बट से पनी गाड़ी यहाँ पर तो काफी बड़िया बड़िया लाप्टोप, आईपैड, सफाइफाई भी चल रही है, सब कुछ आ गया, यहाँ पर नए वाले घर में काफी सारा समान यहाँ से ले जाके लगाएंगे, बड़िया बड़िया एकदम, वैसे हाँ, अभी मैंने सोच लिया है, यह वो वाला मोडल है, यार, वो वाला फोन का मिलेगा, वो तो खो गया ना, बड़ा यार जो भी हो, अभी जल्दी से हम लोग चलते हैं सीधा सोलो मोन के पास, और पता करते हैं कि आकिर कार जो अपनी मूवी है, माइकल प्रोड्यूसर बन रहा है, उसकी मूवी है, तो भाई अपना डीलर्शिप जो है, उस पे भी काम करना है, बैनी ने काफी सारी गाड़ियां इंपोर्ट करवाने के लिए बोलिया, तो वो भी करवाएंगे, बट उससे पहले हम लोग चलते हैं सोलो मोन के पास, क्योंकि अगर मूवी रेडी हो जाएगी ना, तो माइकल की फैमिल है यह ने, बैसे बातों ही बातों में, फिल्म सिटी पहुचने वाले हैं सोलो मोन के पास, ओके गाइस, तो यह हम लोग पहुच चूके है, रिचार्ड मेजस्टेक्स, फिल्म सिटी, फड़ा पट से अम लोग अपनी गाड़ी को यहां पर लाते हैं, हलो बाई साप, सॉरी सॉरी में उल्टी साइट से लिया रुक जाओ यह एक्सिट है यह एंट्रेंस है गेट खोल दे यार जल्दी क्या कर रहा भाई फोन में लगा पड़ा यार यह बेंदा बेटे इंस्टाग्राम रील बनाके मारू एक सेकिंड रुक जाओ यार तुम्हारा हमेशा का रहा क्या दिकत होगी हटा इसको इसकी ऐसी कित ऐसी मुझे मुझे मारा उर्म उटोमेटिक लिए खुल चुका है चलो यार पटाफ़से लोग अपनी गाड़ी को उंदर लेकर चलते हैं यहां पर कोई लग रहा है एलियन वाली मूवी भी शूट हो रही है हमेशा भीड़ लगे रह वीड़ पाइसाब काफी जदा एकसाइटमेंट्मेंट्मेंट्मेंट्मेंट्में लेकर पताँ कितना पैसा में इस मूवी से मिलने वाला है कि तो हम लोग आचके हैं सॉलमोन के ओफिसमें काफी जदा खुश लग रहे हैं रहे हैं सुलमोन के विडिये हैं एक स्थेश ब्सक्राइब रहे हैं विए घ्राइब जिए उवर्टीसिक यहां लोग के शट अप और देख लुक्ट अश्चेव प्रूड़ बद्मुश्याश्प माइड्यल दिसंटा वह बाई यह देकिने के बाद माइकल से खड़ा नियों बाई यह यह वी ना बाद वह वह बाई अब यह थोड़ी प्रोडिूसर वाली फील आरही है यह यह पार्टी शुरूर होगी बाई लेट्स गईस अब आने वाला मजासली मैंकल ने भी अमेंडा को कॉल करके बौल दिया है कि जो अपनी मुवी है वो पूरी कॉम्पलीट हो चुकी है और यह चाहता है कि मुवी रिलीस होने से पहले पूरी की पूरी फैमली एक साथ थेटर में बैठके अकेले उस मुवी को देखे तो अभी ना guys मैं थेटर तो जाओंगा लेकिन अभी scene कुछ ऐसा है कि जो movie है ना वो main पूरी को पूरी जो file वो इस time पर अपने पास नहीं है वो भी बन कर आनी है थोड़ी दिर में आए कि Solomon कह रहा है कि मुश्किल से थोड़ा सा time लगीगा थेटर भी अपना है पुरा का जो कि हमारे नहीं वाले showroom में आएगी क्योंकि यार दिखो producer तो हम लोग बनी रहे हैं बट साथ के साथ अपना dealership वाला काम भी चलता रहेगा तो उस पर भी में ध्यान दे रहे हैं बठा यार अभी अभी मुझे याद आया मुझे सुपे सुपे Big Mafia के भाई का call आया था औ कि यार अभी आप बस में अपनी बहुत तगड़ी दोस्ते हो चुकी है वो North Huntington का मालिक बन चुका भाई पूरा जैसे पहले उसकी बात चीत थी ना सेम उससे ज़्यादा बात चीता गी है क्योंकि यह भी एल लूबियो उडगन बॉस दोनों लोग मारे जा चुके हैं तो उसके पास कायो पैरी को आइलेंड भी आग गया है बट लोस सेंटोस अभी भी हमारा रहेगा बट चल कर देखते हैं आकर क्या सीन है वो हमें किसले मिलने के लिए बुला रहा है कोई कोई दुबारा से लड़ाई वड़ा या फिर किसी को मरवाना तो भाई मैं उसके साफ म से निकली है और वापिस वो अंदर जा चुकी है और अभी लोस सेंटोस काफी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है फिलाल हाँ जल्दी से हम लोग पहुशने हैं पहले बिग माफिय के भाई के पास देखते हैं क्या सीन है ओक गाईस लेट्स को तो अभी फिलाल में अपनी लंबोग नी उरुस भगाता हुआ से इधा बिग माफिय के भाई के दी हुई लोकेशन पर पहुशने वाला हूं उससे मिलने के लिए तो मुझे आगे वाले कट से अपनी गाड़ी को लेफ्ट मोड ना है बाक यार एक बारी आप लोग यहां पर ध्यान से देखो मतलब कि कि आगे वाले कट से यूटन मारने है वेट यह कहां पर बुलाना चाहरा है मुझे बिग माफिय का भाई मुझे लग रहा तो कोई मेंशन मेंशन होगा वहां पर अराम से रह रहा हो गए और हमें मिलने के लिए बुला रहा है विजाल वो देखो राइट साइड में एक कि कैसी से जगह पर इसने मिलने के लिए हुला है कोई स्कैम तो नहीं करने वाला है हमारे साथ एक मिनट रुक जाओ मैंना अराम से आगे बढ़ूंगा क्योंकि मुझे ना सामने की तरफ में कुछ सिक्योरटी गार्ट्स और कुछ टेरिस टाइप बंदे भी नजर आ रहे ह शाथ से इसकी सिक्योरटी होगी आरे हाँ यह थोड़े वो जाने पे चाने लोग लग रहे हैं हेलो गाईस क्या हो गया भाई यहाँ पर एक सेकिन इतनी सिक्योरटी की कैच ओर रहत है वेट मैं अभी चलता हूं इनसे बात करता हूं इनको बताता हूं मैं उसका स्पेशल दोस्तूं और उसने खुद मेरे को यहाँ पे मिलने के लिए बुलाया है वाकि मोसम को देखो भाई क्या ही हो रहा है तो अभी ना मेरी इन भाई साब जी से बात हो चुकी है और इन्होंने अपनी यह वाली बाइक साइड करके बैरियर खोल दिया है और यह कह रहें कि हाँ अब बिग माफिय के भाई से में इनके बॉस से जाके मिल सकते हो फिलाल जल्दी से हम लोग अपनी गाड़ी में बैठते हैं यह बारिश के उज़र से पनी पूरी गाड़ी गंदी हो चुकिया भाई ओ सॉरी सॉरी नहीं नहीं इतनी भी जादा डेंजरस निये कार इसका सा जोटे से घर में आके क्यों रह रह रहा है और चारो तरफ उसने तरी तगड़ी से क्योर्टी लगा रहा है कोई विश्वास करेंगा इस घर में रहने वाले बंदे के पास छे रेंजरोवर है वह स्पेशल एडिशन हम लोग भी पनी गाड़ी को यहीं पर खड़े कर देते है यह वाला पेड़ कितना ज्यादा बढ़िया लग रहा है ना काफी ज्यादा बढ़िया बना हुआ है चलो यार कोई ने फिलाल वह सब हम लोग बात देखेंगे अभी जल्दी से हम लोग चलते हैं घर में बिग माफिय के भाई से बात करने के लिए कि आकिर कार उसने हमे आज यहां पर क्यों बुला है सब कुछ तो हो चुका है और अभी हमें यहां बुलाने का कोई मतलब तो देखो यार बनता नहीं है बढ़ा बिग माफिय के भाई ने बुला है तो कोई ना कोई तो इंपोर्टेंट काम हो गई तो यहां पे इसने चोटा सा एरिया योगा श चोटे से सुईड हों में आ चुके हैं बट ओकी तो यह राब बिग माफिय का भाई और इसने यहां कुछ नए दोस्त बना लिए क्या ओकी गाईस तो भी मेरी बिग माफिय के भाई से बात हो चुकी है और यार सची में इसने तो कुछ जादा ही इंपोर्टेंट काम से हमे यहां पर मिलने के लिए बुला है सबसे पहले तो यह देखो इसने यहां पर आकर कुछ नए दोस्त बना लिए हैं और उनके साथ बैठ कर यह पूरा दिन यहां पर टीवी देखते रहता है कह रहा हां ठीक है विसे हां इसने हमें यहां पर मिलने के लिए इसलिए बुला है क्योंकि यार काफी जदा टाइम हो गया उससे मिले वे यहाँ पर एक और छोटा सा रूम है और यह देखो इस छोटे से रूम में छोटे से बेट पे यह कैसे अराम से सोया पड़ा है वो भी पूरा लट के यार कैसे से रह रहे हैं आरे लोग इस छोटे से घर में यहाँ पर अच्छी कासे सिक्योरटी भी लगा रहे किया इस रूम में ताकि अगर यह सो रहा है तो भी कोई प्रॉब्लम ना हो फिलाल हाँ उसको मैं अभी परिशान नी करने वाला क्योंकि वो पूरे दिन जिम करते रहता है उसे अभी सोने देते हैं बाकि यह बिग माफिय का भाई कहाँ पर चला गया मैं तो इसे ढूंड रहा हूँ अभी तक अंदर अपना बैठ के टीवी देख रहा था पर अभी नजर भी नहीं आ रहा कहाँ पर चला गया कहीं ओड जाने का तो प्लान नी है अपना डीलर्शिप से में जो भी हम लोग अपने शोरूम से कमाएंगे ना उसका 10% यह लेगा जिंदगी भर के लिए चलो कोई दिकत की बात नहीं ठीक है इसने यार हमें जो डाइमर्स थी हैं यह अराउंड 200 मिलियन डॉलर्स के हैं अब वो अपने उपर डिपेंड करता है कि हम लोग इसे कहां पर जाकर बेच रहे हैं थोड़ी अच्छी कंट्री में बेचेंगे तो और भी जादा यह महंगे बिख सकते हैं फिलाल महां पर यह कहां हो है मैं काफी दिर से कन्फ्यूस हो रहा हूं य क्योंकि इसे मालूम था हमारा बैंक बैलेंस पूरा खाली हो चुका है और हमें सपोर्ट के लिए कुछ नगुस्तों चाहिए क्योंकि हमारा इतना बड़ा शोरूम है उसमें कार्स होगरा लानी है काफी डाइम से यही सोच रहा था कि यार बैनी ने लिस्ट तो भेज दिय हैं तो चलो गाइस अभी ना फड़ावट से में लोग अपनी लंबॉग नी उरू से लेकर निकल लेते हैं सीधा लॉस एंटोस के लिए पहले मैं सुच रहा था कि यार गाडियां खरीदने चलते हैं सीधा लिबर्टी बट अभी अभी मुझे याद आ है कि अपनी मूवी सोलो मोन वहाँ पर लेकर पहुचने वाला होगा थेटर में और माइकल की फैमिली भी लॉस एंटोस आने वाले हैं सारी लोग बैठ कर अपनी न्यू मूवी देखने वाले हैं देखते हैं आकिरकार वो कैसी है तो अभी फिलाल मैं अपनी गाड़ी लेकर लॉस एंटोस पह बहुत चुका हूं एक काम करता हूं यहां से ना सबसे पहले तो मैं अपनी गाड़ी वाश कर वाले था हूं क्योंकि पहले तो यह बारिश होई फिर सारी मिट्टी चिपक गई बढ़ी वो जो सूक गई है ना उसके बाद ऐसा लग रहा है कि मैं कोई बहुत जादा खतरना आप ओफ रोड ट्रिप से आ रहा है उस गाड़ी को लेकर तो हां लगे हाथ हम लोग यहीं से वोश करवा लेते हैं ज्यादा टाइम नहीं लगेगा 15 डॉलर्स में अपनी गाड़ी सिर्फ उसे 5 से 5 से 10 से के अंदर पूरी चमक के नहीं हो जाएगी लेट्स को तो यहां प कहीं कहीं आगया होगा तो अगर आप लोग को मालूम है तो मुझे कॉमेंट में जाके वो स्टेट जरूर बताना ओके तो यहां पर अपनी गाड़ी पूरी वाश हो चुकी है और अभी बस आया इस पेस टीम देके खोड़ा ब्लॉर मार के सुखा दिया जाएगा और अब पूरी नहीं लुक होगी है गाड़ी की सिफो सिफ पांच मिनट में पांच मिनट भी यार दस सकीन लगे हैं लेट्स को अभी हम लोग निकलते हैं सीधा थ्वेटर के लिए जहां पर माइकल की फैमिली एंड सोलो मोन वो फिल्म लेकर आने वाला है और भी काफी सारे बंद लोग सोच रहे होगी कि ये बंदा अभी तक इतना खुश था बट आप इतना चादा उदास कैसे हो जटके से तो मैं आप लोग को बताता हूं अभी मेरी सॉलो मॉन से कॉल पर बात हुई थी और वो कह रहा कि जो पनी मूवी है ना वो फाइनी पूरी एडिट होके लिबर लगता है बठा कोई नहीं फिलाल हम लोग सिनेमा पौछ चोके हैं माइकल की फैमिली भी यहां पर आने वाली है जब तक हम लोग कोई और मुवी देख लेंगे वहां से पता नहीं कोई तो बंदा लेकर आएगा सोलो मॉन का फिर वह यहां पर पोचेगा देन हम लोग देखते हैं कि अभी कौन सी मूवी यहां पर लगी हूं हमें को यहां पर मना नी करने वाला ठीक है आपर फुल फुल छोण में बिन टिकेट के मलोग घुछ चुके हैं क्योंकि अभी हम लोग सोलो मोन के फ्रेंड है और यहां पर मतलब कि सभी लोग में जानने लिए अंदर आगयों शाहत से भी कोई भी मुवी का टाइम निया थोड़ा ना पहले बाहर चलके ने एक पर ही टाइम वाइम देखकर आता हूं उसके बाद हम लोग अंदर आएंगे कौन सी मुवी कितने बज़े यहां पर चलने वाली है वही मैं कौन यार पूरा थेटर खा है फिर उसके बाद टिकेट लेंगे पता चला टिकेट ले लिए और माइकल की फैमिली लेट होगी फिर मुवी भी मिस हो जाएगी और काम भी खराब हो जाएगा तो गाइस देखो अभी ना फिलाल माइकल की फैमिली यहां पर हमसे मिलने के लिए आ रही है बट एक चीज तो मैंने सोची ने कि आकर कार अपने बैंक अकाउंट में कितना पैसा पड़ा हूँ है अगर वो लोग आते हैं तो उन्हें हो सकता है रेस्टोरेंट जाना हो या फिर मुवी भी देखनी है तो उसके लिए भी में टिकर्स तो लेनी पड़ेगी ना बट अपने पास बिलक निकालते हैं क्योंकि थोड़ी दिन की बात है उसके बाद हमारे जो डायमंड्स है वो भी बिग जाएंगे और जो डीलर्शिप है वो भी हो जाएगी और प्रोड्यूसर बनने वाले हैं तो वहां से भी धेर सारा पैसा आने वाला है फिलाल एक बार यूंसे कॉल करके पू वैन चलाकर मुझे कहां पर लेकर जाने वाले हैं लो भाई साप अभी मैं कसम से बहुत बुरी तरह फस चुका हूं मुझे कोई आइडिया नहीं है ये किसके बॉड़ी गार्स था है और इनके पास यार दोनों लोग के पास तगड़ी तगड़ी गंस है उन इन लोगोंने एक भी वेपंस यानि एक भी गन नहीं है मैंने सारी गन घर पर रख़ दी थी वरना तो मैं इन दोनों लोग का इन दोनों का क्या इन चारोग का मूँ तो डालता भाई साब पता नहीं अभी ये लोग मुझे कहां पर लेकर जाने वाले है Meg गसम से मुझे कोई आइडिया नहीं है, ओ भाई हेलो, सबसे बड़ी दिक्कत, जो diamond का briefcase हमें big mafia के भाई ने दिया था, वो भी शायद से वहीं पर गिर गया है, या फिन इन लोगों ने छीन के अपने पास रख लिया, बठाँ, वो briefcase अभी अपने पास नहीं है, यार क्या ही गंदी तरह हम लोग फस चुके हैं इनके trap में, तो ओके गाइस, अभी न, इन लोगों ने मुझे किसी बहुती dangerous से secret bunker के अंदर लाकर बंद कर दिया है, यहाँ पे चारो तरफ bloody blood और बंदों के body parts पड़े वे हैं, और अभी मुझे कोई idea नहीं है कि आकर ये लोग मेरे साथ क्या करने वाले हैं, last time इन्होंने मुझे वैन में भ्योश कर देता और उसके बाद जब मुझे दुबारा होश आया, तो मैं सीधा यहाँ पर था और एक second, यह अपना liberty वाला friend, इसने हमें किटनाप करवा है, वो भी mini madraso के साथ मिल के, भाई ये लोग क्या करना चाहते हैं कसम से मुझे कोई idea नहीं है, बठा, जिस तरीके से लोग में से मिलने आया है, मुझे बिल्कुल भी सही नहीं लग रहा है, मुझे तो लग रहा था है, यह मर गया है, बठाभी ये रेंच लेके शायद मुझे मारने के लिए आया है, तो guys देखो, अभी नाम लोग बहुत आप फस चुके हैं, क्योंकि मेली मतरासो को और अपने लिबर्टी वाले फ्रेंड को बहुत बड़ी गलत फैमी हो गई है, आप लोग को याद होगा कि जब ये डगन बॉस की पार्टी में आता उस बड़ी वाले बिल्डिंग में, तो हमने वहाँ पे डगन बॉस को मरवा इन लोगों ने मुझे बहुत गंदी तरह मारना शुरू कर दिया है, वो भी अलग-अलग वेपन्स लाकर ये लोग यहाँ पे मुझे टॉर्चर कर रहे हैं बहुत गंदी तरह, और साथी मिनी मतरासो कह रहा है कि भाई मैने तुमें इतना बड़ा मेंशन दिया, और उसके जगा पर बंदू मुझे कोई आइडे निया, बाहर से क्योराटी भी बहुत है, तो गाइस देखो, अभी ना कॉंटिन्यूसली आदे घंटे तक पीटने के बाद, वो लोग मुझे इस रूम में छोड़ कर यहाँ से जा चुके हैं, और उन्होंने मुझे बूल है कि हम लो ना मुझे कुछ भी कर करना यहां से निकलना होगा, वैसे एक बात अच्छी है, वो लोग ना जाते जाते इन्हें भी बोल कर गई हैं कि तुम भी इसे मारना मत, इसका मतलब मैं इनसे पंगे बंगे लेकर यहां से निकल सकता हूँ, पर यह काफी जदा रिस्की है क्योंकि यह लोग मेरे उपर एम करके बैठे वे हैं, भले यह लोग मुझे जान से ना मारना चाहे, पर पैर हाथ वाथ पे बुलिट मेरे बजाई सकते हैं, मैं काम करता हूँ, इनके आगे नैसे एक्टिंग यह नहीं करता हूँ, कि मैं यहां से, मतलब कि इनके आगे उल्टी सीद है उमीद है उसको नहीं दिखा होगा इसको वापिस में अंदर रख लेता हूँ और इनके आगे न थोड़ी बूत ऐसे एक्टिंग करके दिखाता हूँ कि हाँ जैसे मुझे सचे में बहुत गंदे वाले चक्कर आ रहे हैं क्योंकि उन्हें तुमने मेरे सर पे और दांतमा तोड़ दिया भाई पता नी कहा का रेंच मार रहा है कि क्या कर रहा का भाई लोग ने तुमने अगर मुझे मारा तो मेनी मदराज तू मेनी चोड़ेगा और अभी टाइम आचुका यहां पर असली ताकत दिखाने का मार कैसे रह बे मना करके अभी मुझे यहां से AK-47 मिल चुकी है भले इसके अंदर आमो थोड़ी बहुत कम है अपना काम यहां पर हो जाएगा भाई वो लोग ने बाहर से कोलियन चलाना होगा वरना बहुत बड़ी गरबड हो सकती है जो भी तेरी सामने यहां पर एक बंदा था उसको भी मैने मार और वो देखो वो सामने से मेरे को मारने की कोशिश कर रहा है वेट अभी मैं इसके एक बचाता हूँ लो भाई इसको तो मैने डाउन कर दिया बट वहां पर एक बंदा ओर है इसको भी मैने मार डाला है भाई साब दो तीन तीन बोडी गार्ट्स यहां पर इन्हों ने तो मैं डाउन हो सकता हूं बागी हाँ इसको मैंने आश से मार दिया है बाहर निकलने का रास्ता कहां प्यार मुझे वह वीट इस तरफ में बंदा हो रहा है रुख जा रुख जा रुख जाना पड़ेगा मेरे को एक और यहां पर गन मिल चुकी है वह वीट पाई सब इसमें करंट था क्या एक सिगिंड तो गैस देखो अभी ना मुझे सोच समझ के यहां से धीरे धीरे आगे बंड़ना होगा शायद से बाहर निकलने का जो सीक्रेट रास्ता है न वो यही है फिलाल सामने की तरफ में एक बंदा था मैंने से डाउन कर दिया है यहां पर उत्तिरी इसकी यह तो एकदम रख रख के मुझे मारने लग गया है और अब आ बेठा दू बहुत तेर से चोड में बैठा हुआ है ना लेट्स को इसको भी मैंने एकदम मस तरीके से यहां पर डाउन कर दिया तीनों के तीन बंदे मारे जा चुके हैं और यहां पर कुछ बढ़िया अलग वैपन से शॉटकन है एसमजी है असॉल्ट एसमजी है बट मेरे पास उनके अंदर बिल्कुल भी एमो नहीं है फिलाल यहां पर धेड़ सारा पैसा और धेड़ सारा गोल्ड पुरी गोल्डन मंकी भी यहां पर पड़ा हुआ भाई वेट लेकिन अर अभी मुझे यह सब लेनी की जरूत नहीं मुझे पहले भाई यहां से निकलना है और अपनी जान बचाने भाई यहां से निकलके परना बहुत बड़ी गड़ जाएगी यहां पर एक बंदा और बैठा हुआ वेट अब पढ़िया भाई उसके कितनी गंदी तरा चुपके बैठा हुआ था यहां पर ले यहां से निकल अब बाहर निकलते हैं भाई तो यार देखो मुझे ना अच्छे से एकदम सोच समझ के इस जगह से बाहर निकलना होगा क्योंकि हो सकता है कि बाहर और भी बॉड़ी गार्ट्स हो और यह मैं किस जगह पर हूँ हेलो यह अपने लॉस सेंटो सी अब हमें कोई भी दिक्कत नहीं है यहां पर सामने और बंदे आगे वेट यार अभी हम लोग बहुत गंदी तरह पर सकते हैं मेरे पास बुलेट्स भी नहीं यार जादा अपनी गंद में इसको मैंने मार दिया यहां पर से जल्दी से गाइस मैं आसे ना आगे बढ़ता यहां पर भी काफिर बंदे भाई हो भागो अभी मुझे यांसे बेले तो कवर लेना पड़ेगा वरिना यह जिस तरीके बचके निकल पाऊंगा बहुत जादा ही बंदे यहां पर लाइन से आ रहे हैं रुग जाओो शॉटगर निकालता हूं अभी टाइम आचुका है एक इतने बंदे थे ओल्मोस्ट हमने सबको मार के डाउन कर दिया है स्नाइपर है मेरे पास स्नाइपर इस बंदे के लगेगी ना तो माच आई आजाएगा लेट्सको इसको मैंने मार दिया थोड़ी सी SMG बजाते हैं पट यह रिलोड भी तो नहीं है चलो कोई नहीं से मिल जाए गाडी स्टार्ट हो चुकि है और मुझे पी इन लोग ने ऊपर से मारने स्टार्ट कर दिया उपर से नी शाहिद इए लोग मुझे पीछे से मार रहा है मुझे इतनी देर से सबसे बहले न गाईज अपनी गाडी को मैं यह आपर चुपा के खड़े कर लेता हूँ ताकि य जल्दी सेना गाड़ी का जो हुड है वो लगा लेते हैं ताकि में एट लीस्ट उपर से थोड़ा भूत कवर मिल पाए इतनी जोरो की बारिश हो रही है न भाई यहां पर बहुत जाद ही गलस सीन निकल यहां से अपनी गाड़ी भी इसलिप मारेगी जो कि अपने लिए काफ सोरी सोरी मुझे यहां से एक मिनट रुट जाओ यहां से मेरी गाड़ी बाहर निकल जाएगी बाई बाई निखल गया मैं इतनी तगड़ी सिक्यूरिटी इन्हों ने लगा रहा कि थी फिर भी मैं यहां से बचके जा चुका हूँ बठा यार बहुत जादा ही गलस सीन है अ कि गाइस अभी ना फिलाल में अपनी गाड़ी बखाता बखाता काफी जादा दूर आ चकाँ उस जगह से और अभी ना मैंने ट्रैवर को भी कॉल कर दिया है और उसको मैंने अपनी लाइव लोकेशन शेयर कर दिया है ताकि वो मुझे जल्दी से जल्दी आके मिले क्योंक काश यार ट्रैवर जल्दी से जल्दी आये और हमसे मिले क्योंकि अभी तो ये सिर्फ मदरासों के बेटे के बोडिगार्ड्स हैं पर जब यहां पर एहल रूबियो के वो डगण बोस्के बोडिगार्ड हैंगे तो त्यार बहुत ही जादा गलत सीन हो जाएगा फिलाल सेना मैं अपनी गाड़ी जो है यहीं से बाहर निकाल लेता हूँ अब फड़ावर से यहां से हम लोग निकलते हैं और एक सिकिन यह लोग तो मेरे से पहले यहां पर पहुचे हुए है इनको भाई यह गंदी तरह एक मिनट रुख जाओ यह लोग यहां से निला पाएंगे पट्रियों के बीच में से अपनी गाड़ी निकाल दूगा हाई पांसे छे बंदे उनकी गाड़ी में बैठे हुए हैं मुझे मारने के लिए मैं आपने पतली पतली गलियों से इस जादा सही था क्योंकि उनके पास एक बड़ा ट्रक है और वो लोग अगर आएंगे तो अब लोग मोड़ते हैं पूर भाई क्या कैसी जगह यार यह थुके जारी अपनी गाड़ी बार बार लेट्स को यहां से अपनी गाड़ी मेंने बाहर निकाल लिया है फटा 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 भाई यह काफी जीब चुका पर आ गया हूं और एक तो बारिश भी आज ही हो इसके चकर में अपनी गाड़ी के टायर जो इन्हें बहुत गंदी तरह स्लिप हो रहे हैं मुड़ भी नहीं पार यार गाड़ी से अभी शायद से वो लोग पीछे रहे गई एक पारी में देख तो नहीं यार उनकी गाड़ी अभी भी यहां पर आ रहे भाई मुझे भगन और ये को नाया ओके ही भाई ये ट्रैवर हमेशा की तरह इसने फाल तो एंट्री करी है और गाड़ी लाकर सीधा सामने ठोगे लेकिन यही एकदम मस्त मुख है चलकर उन लोग को निप्टाने का सामने एक बंदा यहां पर खड़ा हुआ है ओ भाई इन्होंने हमारी गाड बाड़ी फोर डाली और रुख जाओ अभी ना में इस बंदे को डाउन करना पड़ेगा सबसे पहले ओ तेरी भाई यहां पर यह लोग पहुट चुके हैं रुख जाओ और यह भाई वेट यह लोग मेनी मदराजों के बोड़ी गार्स नहीं है अभी ना मेरे को ट्रैवर क सब्सक्राइब यह लोगों ने यहां पर एक मिनट यह सिलेंडर में पूरा फोर डालता हूं यह गया अभी इनकी बैंड बजने वाले हैं भाई को जादा ही बंदे यहां पर आ रहा गए हैं मुझे तो भाई कवर ले लेके इन से फाइट करनी होगी वरना बहुत जादा ब देखो उपर ना कंटे बाहर निकलने का रास्ता लग रहा है मेरे को अगर हम लोग यहां की कोई दूसरी एक्जिट हो वहां से बाहर निकल जाएंगा तो मेरे साफ से बहुत ज्यादा बढ़िया रहेगा भाई इदर बहुत ज्यादा बंदे आ गए हैं कोई और बोंब पक बंदाना मुझे उपर से मारने की कोशिश कर रहे हैं ट्रैवर को मुझे आगे बढ़ने देते हैं क्योंकि इसका निशाना कुछ ज्यादा तकड़ा है बंदे भी इजिली देख लेता है ओकी काईस तो अभी फिलाल ट्रैवर भी यहां पर आ चुका है और उपर से काफी सारे इनके बॉडिगार्ट भी आ गए है और अभी ना में उन पर कम फोकस करना है और यहां से दीरे दीरे आगे बढ़ना है क्योंकि हमें एक दूसरा रास् के अगर नीचे चले चाता तो भाई राख भी नहीं मिलने दे उसकी हमें दूसरी उसके पीछे वाली साइट सी घूमकर आगे आना पड़ेगा क्योंकि मेरे साब से यहीं आसे बाहर निकलने का एकदाम मस्त रास्ता है यहां पर काफी सारे बंदे हैं फिलाल ट्रैवर भी ना भाग कर एकदम मस्त आ गया है हमें यहां पर उपर जाने के सीड़ी तो मिल गी है पट कोई ना कोई तो हमें मारने की कोशिश कर रहा है नीचे से फिलाल उसको इग्नोर कर करना ओ तेरी भाई नीचे कितने सारे बंदे हैं इस जगा पर हमें करंट तो नहीं लग जाएगा ना गन मैंने अपनी रिलोड कर लिया है सामने जो बंदा दिखा था उसके एकदम मस्त वाला हेडशॉट मैंने बजा दिया लेट्सको फटा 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 हम लोग यहां से बाहर निकलते हैं आखिर इनको भी दिखा दिखा दिंगे कि इनकी सिक्यॉरिटी तीरी ऐसी कि तैस बट शायद से बाहर भी काफी सारे बंदे रुख जा मैं देखता हूं इसको एक सेकिन कोन है वाई ओके ही ट्रैवर ने पहली मार दिया चलो यह भी ठीक है नीचे में गाड़ी मिल गी है फटा फट भाई इस वाली गाड़ी पर बैट करना हम लोग यहां से निकल सकते हैं भाई कोई तो बंदा ओकी ट्रैवर ने इनके उपर भाई गिर्नेड मारना है स्टार्ट कर दिया है लेट्स को फटा फटा हम लोग सीडियों से नीचे उतरते हैं अभी जल्दी से न हमें यहां पर इस गाड़ी में बैट कर निकलना होगा क्योंकि भाई अभी यह लोग ए इसी सीक्रेट गली की तुरू में यहां से अपनी गाड़ी को निकाल लेता हूं ताकि कोह में देख भी ना पाए और हम लोग इस जगह से इसली एसकेप भी कर ले लेट्स को अपनी गाड़ी को मैंने यहां से निकाल दिया है तो ट्रैवर ने ग्रिनेड मार मार के पूरे लेट्स को फाइनली हम लोग इस जगह से निकल चुके हैं है सही टाइम पर ट्रैवर आ गया वरना तो हम लोग वहां पर बहुत पुरी तरा फश सकते थे फिलाल अपनी गाड़ी यहां फश चुकी है हां तो अभी फटफट फट गैस हम लोग यहां से निकलते हैं कहीं बच सकते हैं क्योंकि अर्थी को डग गन बोस अगर लॉस सेंटोस आया ना तो पूरे शहर में अपनी गुंडे लगा देगा हमें ढूंडने के लिए बठा यह जगह मेरे को भी लगता है कि थोड़ी बहुत सेफ है उसको लगी का भी नहीं कि हम लोग यहां पर छुपने क करूंगा तो फटाफट भाई मैं तो अपना गाड़ी से यही पर उतर गया हूं फटाफट नगाइस हम लोग एक बारी उपर चलते गंस वगरा निकाल लेता हूं क्या पता कुंडे अभी भी हमारा पीछा कर रहे हो और पीछा करते-करते वह लोग यहां तक पहुच जाए चुप चाप से उपर चलते हैं मुझे लगता है कि यहां पर कोई होगा क्योंकि इस फैक्टरी में हम लोग पहले भी कई बारी आ चुके हैं अपनी गन को ना सबसे बहले लोग अंदर रख लेते हैं एकदम फुल स्टाइल में लेट्स को अभी चलते हैं अंदर हाँ तो य अभी ना फिलाल सुबे के आठ बच रहे हैं और मैं सो कर उठ चुका हूँ लास्ट नेट हम लोग इसी छोटे से घर में आकर सो गए थे और यह जगा भी हमें ट्रैवर ने बताई थी क्योंकि काफी टाइम पहले यह जगा ट्रैवर का ओफिस हुआ करती थी मतलब काफी ज अभी ना मैं इस जगह से जाने वाला हूँ अभी अभी मुझे सोलोमोन का कॉल आया है और वो हमें लॉस सेंटोस बुला रहा है क्योंकि वह जो मूवी लिबर्टी सिटी से बनकर पूरी एड़िट होके कंप्लेट होके आनी थी ना गाइस वह आ चुकी है अब मुझे समझ ज़नी आ रहा कि मुझे लॉस सेंटोस जाना चाहिए या फिर नहीं जाना चाहिए देखो अगर जाएंगे तो भी दिक्कत है नहीं जाएंगे तो ओर जाता बड़ी दिक्कत है क्योंकि यार देखो अभी जो अपना शोरूम था ना जो लिबर्टी वाले फ्रेंड को में ब तो हमारे हाँ से गई वह बड़ी वाली अब बस यार यह जो मुवी प्रोड्यूसिंग का बिजनस है यह हमारे हाँ से ना जाए तो मैं बस वह फिल्म लेकर ना वापिस आ जाओंगा बस मुझे और कोई काम नी करना फिलाल यहां पर किसी गाहों के बंदे की गाड़ी खड सामने की तरफ में एक चोड़ा सा रोड और है उसको अगर मैंने पार कर लिया आना तो सही रहेगा मतलब यार ऐसा मैं से लिए कर रहा हूं कि ताकि कोई भी डगन बॉस का बंदा ना मुझे देखना ले इदर फिलाल यह थोड़ा सा में रोड है यहां से जाने की बजाए ह कोई आता जाता नहीं है बट हम लोग यहां पर आचुके हैं यहां पर बॉड़ी गार्ट्स ने सौरे सिक्यारटी गार्ट्स ने मुझे देख लिया बट कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अब हमें कोई भी खतरा नहीं है बस पीछे-पीछे थोड़ा सा डर था वैसे भी कौन सा पूरे ही शहर में चक्कर लगा रही होंगे चारो तरफ फिलाल हां अपनी गाड़ी को मैं इधर अराम से पाक कर देता हूं साइड में और भी जल्दी से चलते हैं सोलो मौन के ओफिस में अपनी फिल्म लेने के लिए और किसी और थेटर में चाकर मूवी देख लें वे देख लें आप लगा इस यह दो फिल्दी से लिए आप कोई मतलब नहीं तो इस तो इस में अपने का ली दुए, लूट इस आपर क्या बादिख लागा है? यह अपर लूड़ी नहीं तो इस प्रिदें हो जात ले भी गेह नहीं किया का दोर्टम नहीं के बिल्म पर वहाई भी देखो अब आपने सके लिए गाड़ी चोरी करके इसे गाड़ी दे दी तो वो मुवी अब हमारी हो चुकी है शींम सोलमेन उसका दायक्र है तो उसका यहाँ नहीं नोया कोई मतलना यार इसके कर एक जाशनाएउ फ्लैक्ड प्लान करें बैठा हूँ ए इसका है अ बनार भी जाना कर देखो इस बहुत उसका हूँ प्लान कर रहा है वाहई हमार साथ कोही तो बहुत टगडा स्कार्याए म मुझे अरही तैक जब ही चुछी तो पही तो खुछी यह यह की था जब यहाद ऑज भी इस फूटे साथ चाहिए वही फिम्हादि यहाद है यह दो भाई वह अप्लिश देख भाई वह अप्लिश दो भूफ्लिश दो भी जो फिल्म आट भाई भी तो भी अप्लिश दो फ्लाइट विल्विट है अब जो कि अच्छा अच्छा नीच कर दो कि अच्छा यहां ना तो एक पार आप यह काम कर लाए उसके बाद अपनी असेस्टनेंट के साल मिलके इतना ठागा प्लान वहारी मुवी लिए भाग चुकी है और भी अभी जल्दी शली बें एरपोर्ट के लिए निकलना पड़े यहां पर एक मस्ती गाड़ी खड़ी वे किसी बंदे की अब भी फटावट से ना गाइस यही गाड़ी लेकर अम लोग एरपोर्ट के लिए निकलते है और वो भी शाद से एरपोर्ट के लिए निकल चुकी है मुझे जल्दी से जल्दी किया उससे पहले पोचना होगा ए यूकि अकर वो फ्लाइट में बैट की ना तो यार वो फिर निकल जाएगी यहांसे टाविन का यहांसे नो कैसे क्या है अपके तो टाविस एक मिझेश काती अरभाविट फेल प यहांसे हमें बात इनी करनी है अभी जल्दी सल्दीना पहले मुझे अपनी ड्राविंग पो गया न तो बहुत बड़ी गड़ बड़ जाएगी और वो हमारे हाथ से निकल चाहेगी ये वाला रस्ता नी ये वाला रास्ता जाएगा एरपोर्ट के लिए मुझे इस वाले कट से अपनी गाड़ी को लेफ्ट मुणना है एंड एकदम सीधा बगाना है भी वैसे यार इतनी जल्दी वो भाग कर गयी है न गाड़ी से देखो मतलब मैं इतनी थेज बगा रहा हूं तब भी उसके बराबर नहीं पोच पाया इस वाले कट से लेफ्ट हो सब्सक्राइब तो बहुत ही तेज भखा रहा हुं मैं लिए बश… बश के अभी टुक जाती भाई गंदे वाली फिलाल हाँ एरपोर्ट पोचने वाला हम बस यहां पर कुछ गाडी इसकी और की गार है यार, उसकी कार भी यहां से ज़्यादा आगे, अभी हमें उसकी कार नजर आगे है, वो देखो, उचे रेड़ वैली कार आगे चाहरी है, शायद सिफ वो उसकी कार है और उसके पुछे पुलिस पड़ी वी है, लेट्स गो, अब आएगा मजा, इसको पु वह स्वाली तग उसको टेचनी कर पा रहे हैं वह भाई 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 विट सामने एक फ्लाइट आही है शाए ये वाली फ्लाइट इसकी नहीं है यह फ्लाइट पक का इसकी नहीं है ओहँ ट्रक व्यक्साइट करवा दिया है पै्ट्रोल पुम्प का पुरा ट्रक बलास्ट हो वे ओ ओ तेरी पैसकी इस पंदे को इसने टक कर मारी वो बिचारा नेट से आके गिरा और मेरी गाड़ी में आके बिढ़ गया और अभी मुझे कोई आइडिया नहीं है उसकी गाड़ी कहाँ पर गया भाई एक और प्लेन जला दिया कैसने आपर वोरी वोरी जल्दी से भी हम लोग वहां पर चलते है भाई उपर से प्लेन आरा है वेट गई कैई ये गई इसे के उपर प्लेन लेंड करके भाई उत्यरी रुक जाओ गई भाई ये वाली गाड़ी गई पुलिस की ये वाली गाड़ी भी गई और इसके गाड़ी बच गई यार बठाई इसको में मरने भी नहीं देना ऐसे में वो फिल्म लेनी है जो कि इसके पास है भाई उसके लिए हमने भाई क्या कैनी करा मदराजों से हम लोग इतनी देर तक पिट लिए भाई नहीं वो फिल्म मुझे अभी अभी के भीचे है सामन से उसने पनी गाड़ी को लेफ मोड़ा है लेट्स को हम लोग भी अपनी गाड़ी को यहां से लेफ मोड़ते हैं अब कहां बचके जाएगी आगे रस्ता बंद तो नहीं है रस्ता खुला हुआ है और यह फिल्म लेके भागे यह अंदर वेट अभी इसको पकड़ना किया एक से किन्ड वो तेरी इसका प्लेन स्टार्ट हो गया था और उसके फैन ने से पकड़गे खीच के बाहर फैक दिया है और पूरी के पूरी जगा पर मैं कुछ नहीं बोलोगा इसका बहुत गलता हुआ है वेट अपनी फिल्म यह पर पढ़िया है और पुलिस वाले पढ़ें बहुत गंदी तरह वेट इसको भी मैं जल्दी से मारता हूं मुझे यहां से निकलना पड़ेगा भाई अभी जल्दी से लड़ी एट यार मैं कहां से जाओ एक मिनट सामने प्लेन है पर पुलिस वालों ने भाई अब ही में पुलिस वालों को बहुत गंदी तरह मारने वाला हूं मैं चाहा हूं तो इस प्लेन को लेकर उड़के यहां से निकल सकता हूं बट नहीं यार मुझे ना पहले सोलो मोन के पास पोचना होगा वह ज्यादा इंपोर्टेंट है लट्स गो उत्तिरी सामने से यहीं से भार भागते हैं अपने पास कोई भी ऑप्शन नहीं है क्योंकि इसके लाबा वटःफ ekनी गाड़ी वार बाई तो पुलिस वालों की काड़िया यहाँ पे और आ गई है तो veggie अभी न फिलाल मैंने इन पुलिस वालों के आगे सरेंडर कर लिया है क्योंकि यह अ पीछे पढ़ जाएगा और अभी वैसे भी अपने पीछे टगन बॉस और सबी लोग हमें मारने के पीछे पढ़े हुए है मेनी मद्राजों भी मारना चाहता है अपना लिबर्टी वाला फ्रेंड भी अभी यह में नहीं छोड़ेगा सिर्फ सिर्फ उस बिल्डिंग अटक की विजह से मैं खुद ही आके भाई गाड़ी में बैठ गया हूँ और अभी पुलिस ऑफिसर भी जो अपना गाड़ी में बैठने के लिए जा चुका है ले चलो भाई तो ओकी गाई सब इना फिलाल की भाई साब जी भी अपनी गाड़ी घुमा के ले आए हैं अभी यह और वो लोग वापिस मिलने आ रहे थे बट फिर से एक पहुत कलत सीन होगा है बट अच्छी बात है कि उन्हें शायद से इस सीन के बारे में कुछ नहीं मालूम कहीं है ऐसा थो नहीं कि जो मेरी मदराजों के बॉड़ी गार्ड्स थे उन्होंने उन्हें भी बाद में किड रहा है वैसे ही मैं भागने नहीं वाला तो की गाइस अभी ना फिलाल हम लोग पहुचने वाले हैं प्रिजन में और अभी मुझे कोई आइडिया नहीं कि मैं कितने टाइम तक इस चार दिवारी में बंद रहने वाला हूं चलो कोई नहीं जो भी हो हम लोग यहां पर एट यह बात लेस्टर को पता चलगी होती है कि इस टाइम पर हम लोग प्रिजन पहुच चुके हैं ताकि इन फ्यूचर अगर हमें बाहर निकलना हो तो किसी ना किसी तरीके से हम उसे कॉन्टैक्ट कर पाए और वो हमें निकाल पाए बढ़ा जो भी है ठीक है लेस्टर जाना चाहता हूं कोई टेंशन वाली बात है नी लो सर मैं लो भार आरो मैं खुदी बाहर आरो ठीक है अभी कोई दिक्कत नी है फटावट से चलते हैं अंदर जेल में पहला कैदी होगा यह लोग भी कह रहे होंगे जो खुद से ही फुल चोड में जाने के लिए आ गया है तो ओछे आज को वीडियो में इतना ही अगर आपको यह वीडियो ची लगिए हो फटा फट से इस फीडिओ पो जाके लाइक कर देना इस लिए करता हूं 1.2 ऊघुमा नीक्स प्सक्राइब करना मुझा इसंप सब्सक्राइब कर स anfagete है तो चलो गाइस आज किस वीडियो में इतना ही मिलते अंगली वीडियो में गुट बाइ